movie की शुरुआत में हम वॉरेन नाम के एक ऐसे आदमी को देखते हैं जिसे बर्ड्स पर रिसर्च करना काफ़ी ज़्यादा पसंद था। वो हमेशा बर्ड्स के बारे में कुछ ना कुछ पढ़ता रहता, उनके बारे में कुछ ना कुछ लिखता रहता। एक दिन वो ऐसा ही कुछ कर रहा था, तभी उसे पास के पेड़ के पास से कुछ आवाज़ आती है। वो वहाँ जाकर देखता है तो वहाँ पर एक छोटा सा अजीब सा क्रिएचर था, जिसका शरीर तो दिखने में इंसानों की तरह था, लेकिन उसके हाथों पर पंख थे और उसका साइज़ भी बिल्कुल एक बर्ड की तरह ही था। वॉरेन उस बर्ड को अपने घर पर अपनी वाइफ के पास लेकर चला जाता है। अब हम उसकी वाइफ को देखते हैं जिसका नाम टाइन होता है। जब वॉरेन अपनी वाइफ को उस बर्ड को दिखाता है तो वो एकदम हैरान हो जाती है और कहती है, ये तो एक छोटी सी चिड़िया है जो इंसानों की तरह दिखती है। वॉरेन कहता है कि मैंने भी अपनी लाइफ में पहले कभी भी ना ही ऐसे किसी बर्ड के बारे में पढ़ा और ना ही कभी देखा। टाइन कहती है कि हमें इसके बारे में पुलिस को बता देना चाहिए, लेकिन वॉरेन कहता है कि हमें थोड़ी देर वेट करना चाहिए, क्या पता इसके पेरेंट्स इसे ढूंढते हुए यहाँ पर आ जाएँ। कुछ देर बाद वॉरेन देखता है कि टाइन उस बर्ड के साथ बहुत खुश थी, वो उसे किसी बच्चे की तरह प्यार कर रही थी, उसकी केयर कर रही थी। इन दोनों का कोई बच्चा भी नहीं था, इसलिए वॉरेन और टाइन उसे अपने पास ही रखने का डिसाइड करते हैं। अब रात को ये लोग उस बर्ड का नाम रखने लगते हैं। वॉरेन उस बर्ड के लिए अलग अलग अजीब अजीब नाम सोचता है। तभी टाइन उस बर्ड का एक बड़ा ही प्यारा सा नाम सोचती है और उसका नाम फ्लोरा रख देती है। टाइन फ्लोरा के लिए बड़े ही प्यार से छोटे छोटे कपड़े बनाती है और उन कपड़ों को पहनने के बाद फ्लोरा के पंख छुप जाते हैं। उसके नए नए फादर यानी कि वॉरेन भी उसके लिए एक ऐसी गाड़ी बनाते हैं जिस पर उसे बैठाकर घुमाया जा सके। फिर अगली सुबह ये लोग उसे उस गाड़ी में बैठाकर कुछ लोगों से मिलवाने के लिए जाते हैं। वो लोग भी इससे मिलकर काफी ज्यादा खुश होते हैं, लेकिन वो लोग ये देखकर हैरान हो जाते हैं कि आखिर ये बच्ची इतनी छोटी कैसे है। इसके बाद समय के साथ साथ फ्लोरा धीरे धीरे बड़े होने लगती है। क्योंकि वो एक बर्ड थी इसलिए वो उड़ना भी सीख जाती है, जिसे देखकर वॉरेन और टाइन बहुत खुश होते हैं। एक दिन टाइन कपड़े सुखा रही होती है, तभी फ्लोरा टाइन को मिमी और वॉरेन को पीपी कह के बुलाती है। उसे पहली बार बोलते हुए सुनकर ये लोग एकदम हैरान हो जाते हैं। टाइन को लगता है कि ये उन्हें बर्ड्स की लैंग्वेज में मम्मी पापा कह के बुला रही है। इसके बाद टाइन फ्लोरा को इंसानों की भाषा सिखाने की कोशिश करने लगती है, लेकिन फ्लोरा को इंसानों की भाषा सीखने में बहुत ही ज्यादा मुश्किलें आ रही थी। रात को टाइन ये बातें वॉरेन को बताती है कि अगर फ्लोरा हमारी भाषा नहीं सीख पाएगी तो उसे फ्यूचर में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स आएंगी। अगली सुबह टाइन फ्लोरा को खाने के लिए कहती है, लेकिन फ्लोरा उस खाने को नहीं खाती। जब भी फ्लोरा को फर्श पर एक कीड़ा दिखाई देता है और वो उसे पकड़कर खाने लगती है। इसके बाद टाइन फ्लोरा को डाइनिंग टेबल पर जबरदस्ती बैठा देती है और उसे खाने के लिए कुछ केचुए देती है, लेकिन फ्लोरा को इंसानों की तरह टेबल पर बैठकर खाने की आदत नहीं थी, इसलिए उसे काफी प्रॉब्लम्स आ रही थी। ये सब देखकर वॉरेन और टाइन भी बहुत ज्यादा परेशान थे। इसके बाद टाइन फ्लोरा को लेकर एक रेस्टोरेंट में जाती है। फ्लोरा को उस रेस्टोरेंट में एक पिंजरे में कुछ पैरेट्स दिखाई देते हैं, जिन्हें देखकर फ्लोरा का भी मन उड़ने का करता है। ये देखकर टाइन बहुत परेशान हो जाती है और ये बात बाहर किसी को ना पता चले कि फ्लोरा उड़ सकती है, इसलिए वो फ्लोरा को लेकर वहाँ के टॉयलेट में चली जाती है और उसे टॉयलेट में ले जाकर कहती है कि तुम्हारा यहाँ जितना मन करे यहाँ पर उड़ो, और बाहर से उस टॉयलेट का गेट बंद कर देती है। लेकिन उस टॉयलेट की खिड़कियां खुली हुई थी, जिससे बाहर निकलकर फ्लोरा कुछ पंछियों के पीछे पीछे उनके झुंड के साथ उड़ जाती है। उसे उड़ता हुआ देखकर टाइन उसका पीछा करने लगती है, मगर वो उसके हाथ नहीं आती। इसके बाद वॉरेन घर आकर टाइन से बोलता है कि उसने फ्लोरा जैसा ही एक bird आसमान में उड़ते हुए देखा। टाइन कहती है कि वो और कोई नहीं बल्कि फ्लोरा ही है। यहाँ फ्लोरा को पंछियों के साथ उड़ने में बहुत मजा आ रहा था और वो उड़ते उड़ते शहर में पहुंच जाती है। तभी उसका बैलेंस बिगड़ता है, जिसकी वजह से वो आसमान से नीचे गिरकर एक घर की खिड़की से उसी की जितनी एक छोटी सी बच्ची के कमरे में पहुंच जाती है। दूसरी तरफ वॉरेन और टाइन फ्लोरा को ढूंढते ढूंढते शहर की तरफ आते हैं। वहीं वो छोटी बच्ची पहले तो फ्लोरा के पंखों को देखकर हैरान थी, लेकिन बाद में उन दोनों में बहुत ही अच्छी दोस्ती हो जाती है। दूसरी तरफ टाइन और वॉरेन एयर पुलिस के पास जाते हैं ताकि उन्हें फ्लोरा के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन मिल सके, लेकिन वहां भी उन्हें कुछ नहीं पता चलता। वहीं फ्लोरा और वो छोटी बच्ची घर से बाहर पास के ही एक पेड़ पर खेलने के लिए जाते हैं। फ्लोरा तो उड़कर फटाक से उस पेड़ की ऊंचाई पर पहुंच जाती है, लेकिन वो छोटी बच्ची बड़ी मुश्किल से पेड़ के निचले हिस्से तक ही चढ़ पाती है। उसे ऐसा लगता है कि शायद वो भी किसी दिन फ्लोरा की तरह एक bird बन जाएगी और वो भी उड़ने लगेगी। रात होने ही वाली थी, इसलिए टाइन और वॉरेन रात गुजारने के लिए पास के एक होटल में रूम बुक करने के लिए जाते हैं, लेकिन उन्हें वहाँ कोई भी रूम खाली नहीं मिलता, इसलिए उन्हें बाहर ही एक पेड़ के नीचे रात गुजारनी पड़ती है। ये वही पेड़ था जिस पर फ्लोरा और वो छोटी बच्ची भी थे। अगली सुबह वो छोटी बच्ची पेड़ से नीचे आती है और इन लोगों से पूछती है कि आप लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, लेकिन वो दोनों उस छोटी बच्ची को कुछ नहीं बताते। लेकिन यहाँ पर वो छोटी बच्ची इन्हें बताती है कि उसने उसी की उम्र की एक bird की तरह दिखने वाली छोटी सी बच्ची को देखा जो कि इसी पेड़ पर सो रही है। वॉरेन तुरंत उस पेड़ पर चढ़कर देखता है, लेकिन फ्लोरा पेड़ पर नहीं थी, क्योंकि अब वो यहाँ से उड़कर कहीं और चली गई थी। अब ये तीनों एक साथ फ्लोरा को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। वहीं फ्लोरा फिर से उड़ते हुए पंछियों के साथ शहर में आ जाती है, लेकिन अभी भी फ्लोरा को पंछियों के साथ उड़ने की आदत नहीं थी, इसलिए उसका बैलेंस बिगड़ता है और वो शहर के बीचों बीच मौजूद एक बिल्डिंग पर गिरती है। वहाँ मौजूद लोग इंसानों की तरह दिखने वाले इस bird को देखकर बहुत ज्यादा हैरान थे। ये खबर एकदम से ब्रेकिंग न्यूज की तरह पूरे शहर में फैल जाती है। थोड़ी देर में इमरजेंसी सर्विस के लोग यहाँ पर आकर फ्लोरा को बचाने के लिए उस बिल्डिंग पर चढ़ जाते हैं, लेकिन ऊपर तो फ्लोरा थी ही नहीं, क्योंकि अब वो दोबारा से उड़कर यहाँ से चली गई थी। सबको ऐसा लगता है कि इस उड़ने वाले bird को कोई चील उठाकर ले गई। ये खबर वॉरेन और टाइन को भी पता चलती है, लेकिन कोइंसिडेंटली ये लोग उसी आदमी के घर पहुंच जाते हैं जो फ्लोरा को बचाने के लिए उस बिल्डिंग पर चढ़ा था। यहाँ वॉरेन उसे बताता है कि फ्लोरा को कोई चील उड़ाकर नहीं ले जा सकती, वो चील से काफी ज्यादा बड़ी है, वो खुद ही उड़कर कहीं और चली गई होगी। अब ये तीनों सुरक्षा कर्मी के साथ फ्लोरा को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। फ्लोरा को ढूंढते हुए ये लोग एक ऐसी जगह पर पहुंचते हैं जहां पर उन्हें बंदूक की आवाज आती है। उस छोटी बच्ची को ऐसा लगता है कि आसपास कोई बहुत ऊंचाई से गिर रहा है। ये लोग उस जगह पर जाकर जब रस्सी से उसे ऊपर खींचते हैं तो उन्हें फ्लोरा का कपड़ा मिलता है। इनको ऐसा लगता है कि फ्लोरा के साथ कुछ बुरा हुआ है। इसके बाद ये लोग एक होटल में ठहरते हैं जहाँ पर छोटी सी बच्ची को एक पेड़ पर उसी की उम्र का एक लड़का मिलता है। यहाँ ये आपस में बातें करते हैं और इन दोनों में बहुत ही अच्छी दोस्ती हो जाती है। इसके बाद ये लड़का अपने कमरे में सोने के लिए चला जाता है, लेकिन जब भी उसे उसके बेड के नीचे किसी के होने का एहसास होता है और जब वो नीचे देखता है तो उसके बेड के नीचे फ्लोरा ही थी।
इसके बाद वो लड़का उस छोटी सी बच्ची को भी फ्लोरा के साथ खेलने के लिए अपने रूम में बुलाकर ले आता है और ये तीनों उसी बेड के नीचे आपस में बातें करते करते सो जाते हैं। अगले दिन जब सुबह होती है तो वो छोटी बच्ची टाइन को फ्लोरा के बारे में जाकर बता देती है। जब तक ये लोग वापस उस कमरे में आकर फ्लोरा को ढूंढते, वो यहाँ से जा चुकी थी। अब उस छोटी बच्ची का एक नया दोस्त बन गया था, इसलिए वो यहीं पर रुक जाती है। वहीं वॉरेन और टाइन फ्लोरा को ढूंढते हुए आगे निकल जाते हैं। रास्ते में उन्हें उस छोटी सी बच्ची के फादर भी मिलते हैं जो अपनी बच्ची को ढूंढ रहे थे। अब ये तीनों फ्लोरा को ढूंढते हुए काफी आगे निकल गए थे। वो सुरक्षाकर्मी बहुत ही भावुक हो जाता है क्योंकि वो फ्लोरा को नहीं ढूंढ पाया था। लेकिन इसके बाद भी वॉरेन और टाइन फ्लोरा को ढूंढना चालू रखते हैं। लेकिन अब रात होने वाली थी, इसलिए ये लोग एक जगह पर रात गुजारने के लिए रुक जाते हैं। जब ये लोग सो रहे थे, जब ही फ्लोरा उड़ते उड़ते यहाँ मौजूद एक पेड़ की टहनी पर आकर अटक जाती है। मौके पर ही सुरक्षाकर्मी की नींद भी टूट जाती है और वो फ्लोरा को देख लेता है। वो पेड़ पर चढ़ जाता है और थोड़ी मेहनत करने के बाद वो फ्लोरा को बचा लेता है। इसके बाद वो उसके पंखों को ठीक करता है और उसे उड़ा देता है। अगले दिन वो सुबह ये बात वॉरेन और टाइन को बताता है कि उसने उड़ने वाले बेबी गर्ल को देखा। वॉरेन और टाइन कहते हैं कि हाँ, वही फ्लोरा थी। अब ये दोनों बाइक पर फ्लोरा को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। थोड़ी देर बाद टाइन को फ्लोरा बहुत सारे पंछियों के साथ उड़ती हुई दिखाई देती है। फ्लोरा पंछियों के झुंड के साथ समुंदर पार कर रही थी। फ्लोरा को अपने से दूर जाते हुए देखकर ये लोग बहुत दुखी हो जाते हैं। यहाँ वॉरेन टाइन से कहता है कि मैं समझ सकता हूँ कि तुम्हें कैसा महसूस हो रहा है, लेकिन ये बात भी तो सच है कि फ्लोरा एक पक्षी है और उसे खुले आसमान में पक्षियों के साथ उड़ना पसंद है। यही उसकी सच्चाई है, हमें इस बात को स्वीकार करना ही होगा। इसके बाद ये दोनों यहाँ से जाने लगते हैं, लेकिन जब भी फ्लोरा उड़ते उड़ते समुद्र में गिर जाती है, उसे पानी में डूबता हुआ देखकर वॉरेन तुरंत पानी में जाकर उसे बचा लेता है। फ्लोरा वॉरेन और टाइन को देखकर बहुत खुश होती है। इसके बाद ये दोनों उसे वापस अपने घर ले आते हैं। वॉरेन उसके पंख को ठीक करता है और ये लोग साथ में खाना खाते हैं और खूब मस्ती करते हैं। लेकिन रात को फिर से फ्लोरा को पक्षी दिखाई देते हैं और उसका मन दोबारा से उन पक्षियों के साथ उड़ने का करता है। अगले दिन टाइन और वॉरेन आपस में बात करते हैं कि फ्लोरा एक पक्षी है, हम चाहे कितनी भी कोशिश कर ले, हम इसे इंसानों की तरह नहीं बना सकते। पक्षियों के साथ ही रहकर ये खुशी से जी सकती है। हम इंसानों के बीच इसे हमेशा नई नई प्रॉब्लम्स आती रहेंगी। इसलिए ये लोग डिसाइड करते हैं कि ये लोग फ्लोरा को आजाद कर देंगे। अगले दिन दिल पर पत्थर रखकर ये लोग फ्लोरा को खुले आसमान में उड़ा देते हैं। देखते ही देखते फ्लोरा उड़कर बहुत दूर चली जाती है। इसके बाद वॉरेन और टाइन वापस अपने घर चले जाते हैं और वो लोग ये उम्मीद करते हैं कि शायद कभी फ्लोरा को इनकी याद आएगी और वो उड़ते उड़ते इनके पास इनसे मिलने के लिए जरूर आएगी। यहीं पर ये movie एंड हो जाती है। आप मेरे को कमेंट में बताना आपको सबसे अच्छा सीन कौन सा लगा।